मेले भारतीय संस्कृति की आध्यात्मिक विरासत हैं। सामाजिक व सांस्कृतिक परिपाटी के मेले एक ऐसे प्रचलन के रूप में अभी भी हमारे देश में हैं, जिनसे हमारे पौराणिक और आध्यात्मिक महत्व की जानकारियाँ अभी भी मिलती हैं। farrukhabad जिले के गंगा के तट पर प्रतिवर्ष लगने वाला रामनगरिया मेला इसी पावन परिपाटी का एक अभी तक परिपालन कर रहा है, जिसमें सिद्ध संतों के तप से जागृत इस क्षेत्र में न जाने कितने श्रद्धालु गंगा में डुबकी लगाते हैं और कल्पवास करके अब आध्यात्मिक ऊर्जा प्राप्त करते हैं।
कभी कल्यांण प्रेस गोरखपुर ने अपने गंगा अंक में फर्रूखाबाद में गंगा किनारे बनी विश्रात घाटों को भारत में सर्वश्रेष्ठ घाट घोषित किया था। उस समय की अर्धकाशी में आज के फर्रूखाबाद में पश्चिम से पूर्व पाँच किमी में विश्रातें, आश्रम व मंदिर फैले थे। कम्पिल रामायण कालीन प्राचीन नगरी है। यहाँ ऋषि मुनि,साधु महात्मा गंगा किनारे बनी गुफाओं में सिद्धि साधना हेतु कल्पवास के लिए आते थे। काम्पिल्य अनेकों पौराणिक गाथाओं की कहानियां अपने में समेटे हुए है। पवित्र गंगा नदी के किनारे ऐसे कल्पवास होते रहे हैं। ऐसा ही एक घाट था, टोका घाट। शहर के सबसे नजदीक सैकड़ों नगरवासी गंगा स्नान हेतु रोजाना यहाँ आया करते। हर कार्तिक पूर्णिमा, ज्येष्ठ दशहरा व ग्रहण पर यहाँ मेला टोका घाट लगता था। पूर्व में कन्नौज, पश्चिम में कम्पिल व दक्षिण में शीर्ष संखिसा, उत्तर में पवित्र गंगा नदी का त्रिकोण इस क्षेत्र को विशिष्ट बनाता है। इसी विशिष्टता के कारण ये क्षेत्र ऋषि मुनियों की तपस्थली था। महान सम्राट हर्ष के समय इन घाटों का बहुत महत्व था। ये सम्राट हर्ष ही थे जिनके सौजन्य से इलाहाबाद संगम स्थल पर महाकुंभ मेला शुरू हुआ। शांति प्राप्ति के उद्देश्य से दूरस्थ साम्राज्य के लोग कल्पवास हेतु यहाँ आते थे। भजन, कीर्तन व संगति में प्रवचन सुन आत्मशुद्धि कर अच्छे भविष्य की कामना करते। गंगा नदी की धारा टोका घाट से काफी दूर हो चुकी थी, अतः 1950 में मेला टोका घाट से घटिया घाट पर स्थानांतरित कर दिया गया गया। तब से आज तक ये mela ramnagaria नाम से प्रदेश के प्रसिद्ध मेलों में से एक महत्वपूर्ण मेला माना जाता है। इस बार रामनगरिया मेला कुंभ की तर्ज पर सजाया संवारा जाएगा। एक ऐसा देश जहां 70% ग्रामीण आबादी हो, वहां ऐसे मेलों का बड़ा महत्व है। ये मेले भारत की धरोहर है। इन्हीं मेलों की वजह से हमारी पारिवारिक व वंश परंपरा आज भी जीवित है। ऐसे मेलों की वजह से ही लोग एक दूसरे से मिलते हैं, व्यापारिक खरीद फरोख्त होती है, रोजगार उत्पन्न होता है। कल्पवास हेतु गंगा किनारे टेंट सिटी लगाया जाता है।
विभिन्न क्षेत्रों से हजारों की संख्या में लोग यहाँ शांति प्राप्ति के उद्देश्य से आकर रुकते हैं। कल्पवास के कठोर नियमों का पालन करते हैं। एक अनुमान के अनुसार लगभग बीस हजार लोग हर वर्ष कल्पवास के लिए आते हैं। कम से कम पाँच लाख लोग विभिन्न गंगा स्नानों में डुबकी लगाते हैं। बच्चों के मनोरंजन के लिए इस बार विशेष रूप से मनोरंजन पार्क बनाया गया है, जिसमें सकस, नौटंकी, रास लीलाएं, मौत का कुआं, चरखा आदि अनेकों आकर्षक ग्रामीण पसंद उपलब्ध होती है। प्राचीन हाट की तर्ज पर ग्रामीण बाजार लगाया जाते हैं, जिसमें ग्रामीण जरूरत की हर आवश्यक वस्तु मिलती है। भारत में जीवन के हर क्षेत्र में हुई प्रगति दर्शाने हेतु स्टॉल लगाए जाते हैं। रात में सांस्कृतिक कार्यक्रम के लिए स्टेज बनाई जाती है, जिसमें विभिन्न सरकारी व गैर सरकारी संस्थागत कार्यक्रम संचालित होते रहते हैं। अखिल भारतीय कवि सम्मेलन व मुशायरे का आयोजन होता है। कुंभ की तरह यहाँ भी साधु संत अपने अखाड़ों के साथ आते हैं। हर पंडाल में विभिन्न प्राचीन भारतीय पद्धति के दर्शन किए जा सकते हैं। हम विश्वगुरु क्यों है, इसका जीता जागता परिदृश्य हम यहाँ आकर महसूस कर सकते हैं। विभिन्न पंडाल लगते हैं जिनमें धार्मिक प्रवचन सुन श्रोता भाव विभोर हो जाते हैं। स्वयं सेवी संस्थाएं गंगा सफाई अभियान हेतु स्वेच्छा से श्रमदान करती आ रही है। सरकारी इलाज की फ्री व्यवस्था के साथ सरकारी राशन की दुकानों पर अनाज आदि बांटने की समुचित व्यवस्था की जाती है। मेला लगभग एक माह चलता है। पिछले कुछ वर्षों से गंगा आरती प्रारंभ की गई है। हमारी संस्कृति का हजारों वर्षों तक गतिमान रहना व संपूर्ण मानव जाति द्वारा इसे मान्यता देना भारत के विश्व गुरु होने की पहचान है। इस पहचान को बनाए रखने हेतु ऐसे मेलों का आयोजन होना ही चाहिए। और हाँ, यहाँ आकर farrukhabad के भुने आलू नहीं खाए तो समझ लो आपका कल्पवास अधूरा रहेगा।